दोस्तों, क्या आपका दुश्मन आपको दिन रात परेशान करने में लगा है? वह लाख कोशिश करता है ताकि आप अपने जीवन में सफल ना हो पाएँ। आपके काम में बाधाएं डालना, आपके काम में अड़चन डालना, उसका दिन रात यही काम है। आपको आपके कारोबार में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है तो दोस्तों आपको आपके दुश्मन को वश में करके उससे अपना मनचाहा कार्य करवा सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपको अपने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। दोस्तों इसके लिए आपको शुक्रवार वाले दिन नींबू, तीन लौंग, एक चाकू और यह रक्षा सूत्र का धागा लेकर बैठ जाना है। सबसे पहले आपको इस चाकू से इस नींबू को आधा काटना है दोस्तों। और इस बात का विशेष ध्यान रखें दोस्तों कि जब भी आप यह उपाय कर रहे हैं तो आपके मन में आपके दुश्मन का चेहरा होना चाहिए। मतलब कि जिसके ऊपर आपको यह वशीकरण उपाय करना है उसका चेहरा सोचते हुए आपको यह टोटका करना है। दोस्तों यह तीन लौंग इस नींबू में गाड़ने के बाद आपको इस पे यह रक्षा सूत्र का धागा लपेट देना है। दोस्तों इसे लपेटने के बाद आपको इस पे तीन बार फूंक मारनी है और फिर अपने दुश्मन का नाम लेते हुए इस मंत्र का जाप करना है। दोस्तों मंत्र है क्री क्री शत्रु वश्यम क्रू क्रू फट नमः स्वाहा। दोस्तों आपको अपने दुश्मन का नाम सोचते हुए इस मंत्र का जाप करने के बाद यह नींबू अपने घर के पास कोई भी शमशान घाट है वहाँ पर किसी भी कब्र के पास दबाकर अपने घर वापस आ जाना है। दोस्तों दो से तीन घंटे के अंदर अंदर यह मंत्र अपना असर दिखाना शुरू कर देगा और वह दुश्मन आपके वश में हो जाएगा, आपका गुलाम बन जाएगा और फिर उससे आप अपना मनचाहा कार्य करवा सकते हैं। फिर वह आपको किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाएगा।